हेलो स्टूडेंट्स, आज फिर हम आर्थिक विचारों के इतिहास पर चर्चा करने जा रहे हैं, जो कि एमए फाइनल इकोनॉमिक्स में कोटा यूनिवर्सिटी के कोर्स में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है। हमने इसके पूर्व वणिकवाद पर चर्चा की थी और वणिकवाद के बाद प्रकृतिवाद हमारे सामने निकल कर आता है। प्रकृतिवाद का प्रारंभ वणिकवादी विचारों के विरुद्ध हुआ था। काफ़ी समय तक वणिकवादी विचारों एवं सिद्धांतों को मान्यता प्रदान की जाती रही, परंतु धीरे-धीरे लोगों को ऐसा लगने लगा कि इसके सिद्धांत अव्यवहारिक हैं और आलोचकों ने जनता का ध्यान इस ओर आकर्षित किया और उसके बाद वणिकवाद के विरुद्ध यह प्रक्रिया सर्वप्रथम फ्रांस में प्रारंभ हुई, क्योंकि उस समय फ्रांस में बहुत सी सामाजिक आर्थिक बुराइयों का जन्म हो चुका था। इन बुराइयों को दूर करने के लिए वणिकवाद के विरुद्ध विचारों का प्रवाह उमड़ पड़ा और व्यक्ति की स्वतंत्रता पर अधिक ध्यान देने की बात की जाने लगी। जैसा कि प्रकृतिवाद शब्द से ही स्पष्ट होता है कि प्रकृतिवादी ये विश्वास करते थे कि आर्थिक व्यवस्था का मुख्य आधार एक प्राकृतिक विधान है। यह प्रकृतिवाद का मूल सिद्धांत है, यानी प्रकृति और प्रकृति के नियमों को प्रकृतिवाद में सर्वोच्च स्थान दिया जाने लगा। हम आज के इस वीडियो में प्रकृतिवाद के आशय और प्रमुख कुछ प्रकृतिवादी विचारकों के विचारों के बारे में चर्चा करेंगे। तो प्रश्न उठता है कि प्रकृतिवाद का अर्थ क्या है। प्रकृतिवाद को अंग्रेजी में PHYSIOCRACY या फिजियोक्रेटिक कहा जाता है, जो कि एक फ्रांसीसी शब्द है, जो कि ग्रीक भाषा से निकला है। इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एक फ्रांसीसी लेखक दुपो द नेमूर ने 1768 में किया था। प्रकृतिवाद 1756 से 1778 तक लगभग 22 वर्षों तक छाया रहा विश्व में। और फिजियो और क्रेसी इन दो शब्दों से मिलकर बना है। फिजियो का अर्थ है प्रकृति और क्रेसी का अर्थ है शासन प्रणाली, अर्थात प्रकृति का शासन। इस प्रकार यह व्यवस्था प्रकृति की शासन व्यवस्था के पक्ष में थी। इस व्यवस्था का प्रमुख आधार प्राकृतिक विधान है। इस विचारधारा का मूल जो संस्थापक थे वो थे फ्रैंको केने। प्रकृतिवादियों ने कृषि पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया। इसी कारण एडम स्मिथ ने उनको कृषि पद्धति विचारक या कृषिवादी अर्थशास्त्री, कृषिवादियों के नाम से भी पुकारा। ये विचारक अपने आप को अर्थशास्त्री कहलाना अधिक पसंद करते थे, क्योंकि उनको ये विश्वास था कि वे ही आर्थिक सत्य के एकमात्र संरक्षक हैं। प्रकृतिवादी कृषि को आर्थिक विकास का साधन मानते थे और इस संबंध में फ्रैंको केने का मत यह है कि प्रत्येक प्रत्येक वह बात जो कृषि के लिए हानिकारक है, राष्ट्र और राज्य दोनों के हित के ही विरुद्ध है। इसके विपरीत प्रत्येक वह बात जो कृषि के लिए हितकर है, वह राज्य और राष्ट्र दोनों के लिए ही लाभपूर्ण होती है। और यह जो कथन है वो फ्रैंको केने ने इकोनॉमिक डॉक्ट्राइंस के पृष्ठ संख्या 102 पर यह उनका कथन अंकित है। प्रकृतिवाद के जन्म से पूर्व अर्थशास्त्र तथा आर्थिक विचारों का क्रमबद्ध अध्ययन नहीं हुआ था। आर्थिक विचारों को नैतिकता के साथ जोड़ा गया था, परंतु आर्थिक विचारों का कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं था, इसलिए आवश्यकता महसूस की जा रही थी कि जो भी बिखरे हुए विचार हैं उनको इकट्ठा किया जाए और एक पृथक विषय, पृथक पृथक विज्ञान का रूप दिया जाए। तो जो व्यापारवादी थे उन्होंने इस संदर्भ में थोड़ा बहुत काम किया, लेकिन फ्रांस के विचारक, जिन्हें हम मुख्य रूप से प्रकृतिवादी कहते हैं, उन्होंने मुख्य रूप से आर्थिक पद्धतियों का विकास किया। अतः इन विद्वानों को राजनीतिक अर्थशास्त्र का संस्थापक माना जाना चाहिए। हालाँकि कई बार इस बारे में भी बहस होती है कि एडम स्मिथ को संस्थापक कहा जाए या प्रकृतिवादियों को, तो वास्तव में एडम स्मिथ ही अर्थशास्त्र के जनक पिता कहे जाते हैं, लेकिन कुछ विचारकों का ये कहना है कि प्रकृतिवादियों को हम अर्थशास्त्र का जनक माने तो वह बेहतर होगा। अब मैं आपको कुछ प्रमुख जो प्रकृतिवादी विचारक हैं उनके बारे में बताने जा रही हूँ।
इस विचारधारा का प्रारंभ फ्रांस से हुआ और वहीं से यह विचारधारा संसार के अनेक देशों में फैली थी। तत्कालीन विद्वान प्रकृतिवादियों के विचारों से बहुत लाभान्वित हुए और उस समय के जो प्रमुख प्रकृतिवादी विचारक थे, उनमें सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूँगी डॉक्टर फ्रैंको केने। उन्होंने 1760 में अपनी पुस्तक general maxims of the government of economy government economy प्रकाशित करवाई। कहा जाता है कि निर्धन किसान, निर्धन राज्य और निर्धन बादशाह नामक वाक्य उसी के हैं। केने के जो मुख्य विचार हैं, उनमें सबसे पहला विचार है उत्पादक वर्ग के बारे में विचार। केने ने उत्पादक वर्ग के अंतर्गत कृषकों को शामिल किया था। उनका विचार था कि कारीगर, सौदागर आदि अनुत्पादक वर्ग हैं, क्योंकि वास्तविक उत्पादन इस वर्ग के द्वारा नहीं किया जाता, वह तो केवल वस्तु का रूप परिवर्तन करते हैं, इसलिए कृषक ही एकमात्र उत्पादक वर्ग है। दूसरा उनका विचार था मुद्रा। केने का मत था कि मुद्रा स्वयं कुछ भी उत्पन्न नहीं करती है, वह सिर्फ मूल्य के मापक है और विनिमय का माध्यम है। मुद्रा प्रत्यक्ष रूप में उपभोग की वस्तु नहीं है। तीसरा उनका विचार था ब्याज की दर। केने ब्याज के लेन देन के पक्ष में नहीं थे और उन्होंने कहा कि यदि ब्याज का लेन देन आवश्यक है तो उस पर सरकार को कड़े नियंत्रण लगाने चाहिए। ब्याज दर के निर्धारण के बारे में उन्होंने कहा कि उधार लिए गए धन के विनियोग से प्राप्त होने वाली आय के बराबर ब्याज दर होनी चाहिए। और उन्होंने ये कहा था भूमि ही संपूर्ण आय का स्रोत है, अतः करारोपण भी भूमि पर ही किया जाना चाहिए। नेक्स्ट जो केने के विचार थे वो थे मूल्य संबंधी विचार। मूल्य निर्धारण के संबंध में केने का यह कहना था कि मूल्य का निर्धारण मांग और पूर्ति के द्वारा होता है। उचित मूल्य वही होता है जिस पर किसान अपनी वस्तु को बेचता है और उसका निर्धारण उत्पादन लागत तथा भूमि द्वारा प्रदान किए गए अतिरिक्त मूल्य के आधार पर किया जाता है। केने का एक अन्य मत था धन संबंधी मत। केने ने धन संपत्ति का प्रमुख स्रोत भूमि और कृषि को माना है। उन्होंने कहा है कि कृषि से दो प्रकार का धन प्राप्त होता है, भूमिपतियों को प्राप्त होने वाली आय तथा कृषि उपज से प्राप्त होने वाली आय। केने ने बताया कि भूमि से ही शुद्ध उपज प्राप्त होती है और वास्तव में जो उपयोगिता का गुण होता है वही उसको धन का रूप प्रदान करता है। नेक्स्ट है अनुकूल व्यापार संतुलन।
वणिकवादियों ने व्यापार के आधिक्य को धन प्राप्ति का एकमात्र साधन माना, परंतु केने ने इसका विरोध किया और उनका ये कहना था कि व्यापार एक खरीदारी होती है जिसमें क्रेता और विक्रेता समान मूल्य वाली वस्तुओं का आपस में विनिमय करते हैं, इसलिए व्यापार संतुलन देश को धन नहीं दे सकता है। स्वतंत्र व्यापार की स्थिति में लाभ और हानि बराबर रहते हैं, अतः कोई भी देश तभी संपन्न बन सकता है जब वह आंतरिक उत्पादन बढ़ाए। नेक्स्ट जो प्रकृतिवादी प्रमुख विचारक थे वो थे मिराबो। मिराबो की अभिलाषा थी कि वह दार्शनिक बने और इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए वह प्रयत्नशील रहे और अंत में इस उद्देश्य के प्राप्ति में सफल भी हुए। मिराबो सबसे अधिक कैंटिलॉन नामक अर्थशास्त्री से प्रभावित थे, इसलिए उन्होंने एक स्थल पर लिखा है कि मनुष्य की वृद्धि जनसंख्या कहलाती है, भूमि के उत्पादन की वृद्धि कृषि कहलाती है। धन संबंधी ये दोनों सिद्धांत आपस में जुड़े हुए हैं। मिराबो ने जनसंख्या और कृषि इन पर सबसे अधिक ध्यान दिया और 1763 में कृषि के महत्व से संबंधित उनकी पुस्तक ला फिलॉसफी न्योरे का प्रकाशन हुआ। मिराबो उग्र विचारों के क्रांतिकारी व्यक्ति थे। उन्होंने अपने ग्रंथ में सरकार की कटु आलोचना की और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का समर्थन किया। जो नेक्स्ट प्रकृतिवादी विचारक आते हैं वो हैं दुपो द नेमूर। दुपो द नेमूर का जन्म 1739 में हुआ था। यह कहने के प्रिय शिष्य थे और PHYISIOCRACY शब्द के जन्मदाता थे। 29 वर्ष की उम्र में ही उन्होंने अपनी पुस्तक फिजियोक्रेशन कॉन्स्टिट्यूशन लिख दी थी और केन देपुदो नेमूर ने भले ही अपने संप्रदाय का नामकरण किया था, परंतु वह प्रकृतिवाद को कई मौल, कोई मौलिक विचार नहीं दे पाए। उसने प्रकृतिवाद का प्रचार अवश्य किया था, परंतु वह कहने के विचारों से आगे नहीं बढ़ पाए। तो लेकिन उनका नाम प्रकृतिवाद में मुख्य रूप से लिया जाता है। नेक्स्ट जो प्रकृतिवादी विचारक थे वह थे तुर्गो। तुर्गो का जन्म 1727 में हुआ था। प्रकृतिवादी संप्रदाय में उनका स्थान कहने के बाद आता है। इस विद्वान ने प्रकृतिवादी सिद्धांतों को आगे बढ़ाया और अनेक मौलिक विचारों की विधिवत व्याख्या की। और लुई सोलहवें के शासनकाल में एक पिछड़े प्रांत के वह गवर्नर बने और बाद में वह वित्त मंत्री भी बने। तुर्गो ने व्यापार संबंधी सरकारी नियंत्रणों को समाप्त किया, उसने अनाज के स्वतंत्र व्यापार का समर्थन किया। करों की समाप्ति के साथ उन्होंने गिल्डों की शक्ति को भी समाप्त कर दिया था और उनकी प्रमुख पुस्तक reflections on the formulation reflections on the formation of distribution of wealth का प्रकाशन उन्होंने किया और इसमें उन्होंने कृषि संबंधित महत्वपूर्ण विचार प्रतिपादित किए। तुर्गो के बाद जो एक और प्रमुख प्रकृतिवादी विचारक हमारे सामने आते हैं, वह हैं ली थ्रोन। ली थ्रोन भी केने का शिष्य थे और 1777 में उनकी पुस्तक डी आई इंटरेस्ट सोशल का प्रकाशन हुआ। उसकी यह पुस्तक उस समय की महत्वपूर्ण पुस्तकों में से थी। इस पुस्तक में उन्होंने आर्थिक सिद्धांतों की वैज्ञानिक व्याख्या की और उन्होंने मुद्रा के संबंध में भी अपने विचार दिए और ये कहा कि मुद्रा केवल मूल्य का मापक नहीं है, बल्कि उनमें आंतरिक मूल्य भी होता है और उसको चलन में लाने के लिए राजा की आज्ञा की आवश्यकता नहीं होती है। और इसी श्रृंखला में हम एक और महत्वपूर्ण प्रकृतिवादी विचारक एबे बौदो के बारे में भी चर्चा करेंगे। बौद्धों का जन्म 1730 में हुआ था। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रकृतिवादी विचारक थे। प्रकृतिवाद से संबंधित उनकी अनेक, उनके अनेक विचार थे और उन, जो कि उनकी 80 से अधिक पुस्तकों में देखे जा सकते हैं। आर्थिक दर्शन के संबंध में उनकी एक पुस्तक an introduction to philosophy economic का प्रकाशन 1771 में हुआ। इस अद्वितीय पुस्तक के बाद बौद्धों अमर हो गए। और इसके अतिरिक्त अगर हम और भी प्रकृतिवादी जो महत्वपूर्ण विचारक रहे उनके नाम <clears throat> यदि जानना चाहें तो the Gournay, Mercier de la Riviere, Robert आदि अनेक विचारक हम इस क्रम में, इस कड़ी में बता सकते हैं। तो प्रकृतिवाद या फिजियोक्रेट्स निश्चय ही अर्थशास्त्र के वैज्ञानिक अग्रदूत कहे जा सकते हैं। यद्यपि इस विषय में इतिहासकारों का बहुत मतभेद है। मैं doctor Seema Soral, head of the department economics, Government arts college Kota, associate professor. आगे प्रकृतिवाद के बारे में और वीडियो लेके आपके समक्ष उपस्थित होंगी। धन्यवाद।